हाय गाइस, क्या हाल चाल। sbi clerk pre का फर्स्ट शिफ्ट में मेरा एग्जाम था, एग्जाम ओवर हो चुका है और इस वीडियो में हम लोग एक छोटा सा review डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और क्या एक एवरेज स्टूडेंट का अटेम्प्ट रह सकता था और क्या expected cutoff वगैरह रह सकता है, वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो अगर पेपर का बात किया जाए तो पेपर लास्ट ईयर से सही में ईजी आ रहा है, ठीक है। कल के लिए भी मैंने सुना था कि पाँच जनवरी को जो भी शिफ्ट हुए हैं उसमें जो पेपर थे थोड़े से मतलब ईजी ईयर साइड पे थे। एक शिफ्ट में शायद जो फोर्थ शिफ्ट था, लास्ट शिफ्ट कल का, उसमें शायद ऐसा देखने को मिला था कि थोड़े से मैथ्स वगैरह को मतलब मॉडरेट किया गया था। और उसके अलावा थर्ड शिफ्ट का मतलब जैसा मुझे जानकारी है ऐसा था कि इंग्लिश को वहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स किया गया था, थोड़ा सा ट्रिकी किया गया था, ठीक है। बट हाँ, फिर भी कहीं ना कहीं पेपर जो है वो डुएबल है। आ, और उसके अलावा अगर हम लोग अभी कहीं शिफ्ट की बात कर लेते हैं कि मेरे शिफ्ट में क्या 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 क्वेश्चन देखने को मिला था, तो मैथ्स का अगर सबसे पहले बात करते हैं, मैथ्स में आप लोगों का एक सेट डीआई था, डीआई का था, टेबल डीआई था, ठीक है। वो मतलब बहुत ही ईजी मतलब वो डीआई था। उसके अलावा आप लोगों का वहाँ पे मिसिंग नंबर सीरीज था, तेरह क्वेश्चन जो है वो सिंप्लीफिकेशन के थे। अब सिंप्लीफिकेशन का अगर बात किया जाए तो तेरह में से जो चार से पांच क्वेश्चन जो थे ना वो थोड़े से कैलकुलेटिव थे, मतलब थोड़े से ऐसे कैलकुलेटिव थे जिसमें आप लोगों का थोड़ा सा जो मल्टीप्लिकेशंस वगैरह है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है और जो डिजिट्स है ना वो भी कहीं ना कहीं थोड़े से मतलब कॉम्प्लेक्स हैं जो जल्दी कटते नहीं है, ऐसा था, ठीक है। एक एवरेज स्टूडेंट के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, एक टॉपर के अकॉर्डिंग या जो बहुत अच्छा है मैथ्स में उसके अकॉर्डिंग मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो उसके अलावा वहाँ पे आप लोगों का बाकी जो था वो अर्थमेटिक का क्वेश्चन था, ठीक है। इसी तरीके से आपका थर्टी फाइव क्वेश्चन जो है वो अर्थमेटिक में, मैथ्स में मतलब आप लोगों को देखने को मिला था। और उसके अलावा आप लोगों का अगर बात किया जाए रीजनिंग का, तो रीजनिंग में आप लोगों का चार पजल था, ठीक है, जिसमें से एक पजल था आपका अनसर्टन वाला, एक पजल था आप लोगों का सर्कुलर जिसमें सभी लोग नॉर्थ की ओर, सभी लोग मतलब इनसाइड फेसिंग कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा एक आपका था लीनियर रो वाला जिसमें आठ लोग बैठे हुए हैं और वो लोग सभी नॉर्थ की ओर फेसिंग कर रहे हैं। एक और जो आपका पजल था वो आपका जो मंथ वाला होता है ना, मंथ एंड डेट वाला, जिसमें आप लोगों का जनवरी, अप्रैल, मई और सितंबर मंथ गिवन था और पाँच और बीस तारीख का डेट गिवन था, ठीक है, मतलब पाँच और बीस, ठीक है। इसका जहां तक मतलब पता है क्या, मैंने आंसर नोट किया था, तो अगर हम लोग मंथ वाले पजल का बात करेंगे ना आंसर का, तो उसका आप लोगों का आंसर आ रहा था, अगर हम लोग स्टार्टिंग से बात करते हैं जनवरी से पांच तारीख से, तो G B G D B F E A H C, ठीक है, ये आप लोगों का जो है वो बन रहा था आंसर। उसके अलावा बात करेंगे सर्कुलर वाले का, तो आ, सबसे अगर हम लोग नीचे से स्टार्ट करते हैं, क्लॉक वाइज में चलेंगे, ठीक है, तो M T N P O, ये क्या था, एस और आर एंड क्यू, ठीक है, ये आप लोगों का मतलब आ रहा था, ठीक है। आ, मतलब मेरे अकॉर्डिंग तो यही बना था, सही है, सारा आंसर वगैरह मैच हो गया था। और उसके अलावा बाकी जो दोनों पजल था ना, वो जब तक मैं नोट कर रहा था तब तक जो वहाँ पे रहते हैं ना एग्जामिनर वगैरह, उन लोगों ने मतलब जो है पेपर उन्होंने मतलब ले लिया था। पता नहीं उन्हें किस बात का जल्दी रहता है <laughs> पेपर मतलब फटाक से छीन लेते हैं वो लोग। तो ये आप लोगों का चार पजल था। उसके अलावा आप लोगों का दो क्वेश्चन जो था वो इनइक्वालिटी का था, काफी ईजी, एकदम देखते ही बनने वाला। आई थिंक दो या तीन क्वेश्चन था। तीन क्वेश्चन आप लोगों का सिलॉक का था, जिसमें आप लोगों का तीनों जो क्वेश्चन था वो ओनली अ फ्यू पे मतलब आधारित था, बेस्ड था, ठीक है, काफी ईजी था, एकदम डुएबल था। उसके अलावा आप लोगों का दो तीन क्वेश्चन जो थे मिसलेनियस के थे, तीन क्वेश्चन आप लोगों का जो डायरेक्शन डिस्टेंस का था वो था, और जो डायरेक्शन डिस्टेंस वाला क्वेश्चन था वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा टाइम टेकिंग था कलर के अकॉर्डिंग, ठीक है। रीजनिंग में बस वही जो क्वेश्चन है ना वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग था, उसके अलावा बाकी जो भी क्वेश्चन थे वो सबके सब ईजी थे। और उसके अलावा वहाँ पर जहाँ तक मुझे याद है, हाँ, और कुछ भी नहीं था। मतलब इसी तरीके से जो पेपर है आप लोगों का कंप्लीट होता है रीजनिंग का। आ, दो से तीन क्वेश्चन जो है वो बस आपके वो वन लाइनर टाइप के नहीं होते हैं, मतलब मिसलेनियस बेस्ड, मतलब वो था। उसके अलावा और आपका मुझे और आपका कुछ भी नहीं था रीजनिंग में जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। उसके अलावा आपका अगर इंग्लिश सेक्शन का बात किया जाए, उसके अलावा अगर इंग्लिश सेक्शन की बात किया जाए तो इंग्लिश में आप लोगों का आरसी था, आठ क्वेश्चन का सेट, जिसमें एक स्टोरी बेस्ड ही उसे हम लोग कहेंगे, उसे हम लोग ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं कहेंगे कि हाँ वो किसी इशू पे बेस्ड है, वो स्टोरी बेस्ड ही था कि एक आलोक नाम का लड़का रहता है, वो बैम्बू हाउस वगैरह का बिजनेस वगैरह स्टार्ट करता है, ठीक है, अपने सिटी में, अपने स्टेट में जहाँ का वो रहने वाला होता है, निवासी होता है जहाँ का। उसमें एक वर्ड जहाँ तक मुझे याद है कि एक मोल्डिंग वर्ड था जिसका आप लोगों को सेम मीनिंग बताना था। तो मोल्डिंग बोलने का मतलब आकार देना, शेप देना, ठीक है, तो उसका मतलब होगा शेप, मेरे अकॉर्डिंग वो था शेप, ठीक है, कि मोल्ड करना मतलब उसका ढांचा तैयार करना, उसमें बदलाव करना, उसमें आकार उसे मतलब देना, आकार बदल देना, ठीक है, तो शेप। उसके अलावा और भी जो क्वेश्चन थे वो कहीं ना कहीं इजी क्वेश्चन थे, जो भी मतलब आरसी के क्वेश्चन थे वो बिल्कुल पूरी तरह से इजी थे। उसके अलावा जो आपका अगर बात किया जाए तो उसमें आप लोगों का छह क्वेश्चन जो है वो आप लोगों का क्लोज टेस्ट का देखने को मिला था, पांच क्वेश्चन आप लोगों का एरर बेस्ड देखने को मिला था, बिल्कुल ईजी, बहुत ज्यादा ईजी, मतलब ऐसा एरर आप लोगों को मतलब क्या बोलें, छोटे बच्चों को पूछा जाता है जो स्कूल वगैरह में पढ़ाई करते हैं ना, सिक्स सेवन वगैरह के बच्चों का ऐसा एरर वगैरह पूछा जाता है, एकदम ऐसा। उसके अलावा आप लोगों का एक क्वेश्चन, एक जो आप लोगों का उसमें टॉपिक था वो था आप लोगों का मिस स्पेल्ड वर्ड वाला, ठीक है, वो भी काफ़ी ज़्यादा ईजी था, काफ़ी ज़्यादा ईजी। उसके अलावा वहाँ पर अगर बात किया जाए तो हाँ, एक आपका जो जंबल सेंटेंसेस होते हैं ना, पैरा जंबल नहीं, जंबल सेंटेंसेस, जिसमें आप लोगों को A B C D E करके गिवन होता है और जिसका आप लोगों को ऑप्शंस में गिवन होता है कि हाँ इसका कौन सा वाला जो पेयर है वो सही होगा, ठीक है, मतलब वो वाला था, तो वो भी काफी ज्यादा ईजी था, जिसका अंडरस्टैंडिंग अच्छा है, जिसका इंग्लिश का कह सकते हैं कि हाँ इंग्लिश उसने पढ़ लिया, पढ़ के समझ लिया कि हाँ क्या कहना चाह रहा है, ठीक है, जो भी गिवन सेंटेंस है उसका मतलब क्या है, क्या एक मीनिंग निकल रहा है, कंप्लीट मीनिंग है ना, मीनिंगफुल सेंटेंस क्या निकल रहा है, उसके लिए वो काफ़ी ज़्यादा मतलब ईजी था, वो उन्होंने कर लिया होगा, ठीक है। और इसी तरीके से हमारा, मुझे जहाँ तक लगता है कि हाँ हमारा पेपर जो है वो कंप्लीट होता है। मैं कोई टॉपिक तो नहीं मिस कर रहा हूँ, नहीं, आई थिंक मैं कोई भी टॉपिक इंग्लिश में मिस नहीं कर रहा हूँ।
तो इसी तरीके से हमारा जो हाँ match the column match the column के आप लोगों के आई थिंक चार या पाँच क्वेश्चन थे, वो भी मतलब ईजी थे, ठीक है। ईजी उनके लिए जिनका मतलब इंग्लिश का अंडरस्टैंडिंग अच्छा है, ओके, इंग्लिश का नॉलेज अच्छा है। तो इसी तरीके से हमारा जो पेपर है वो कंप्लीट होता है। और अगर बात किया जाए मेरा अटेम्प्ट, तो मेरा अटेम्प्ट जो है वो तीनों सेक्शन में मेरा जो है वो 28 रहा है, ठीक है। अट्ठाईस या चौरासी, twenty eight into three equal twenty four, तीनों सेक्शन में मैंने twenty eight twenty eight twenty eight किया है, ठीक है। और उसके अलावा अगर पेपर का बात किया जाए तो अगर एक अच्छा स्टूडेंट जो है जिसका प्रैक्टिस बहुत अच्छा है, देखिए मेरा प्रैक्टिस वगैरह नहीं रहता है, जो लोग मुझे पहले से जानते होंगे उनको पता होगा कि मैं प्रैक्टिस वगैरह नहीं करता हूँ, ठीक है। और इस बार भी मैंने एग्जाम से पहले आई थिंक सिर्फ दो या तीन टेस्ट लगाया था, दो टेस्ट ऑली बोर्ड का दिया था, एक टेस्ट जो लाइफ गाइडली वाला था ना, मैंने बस वो दिया था, ठीक है। तो अगर एक एवरेज स्टूडेंट का अगर बात किया जाए, और वो भी एवरेज स्टूडेंट जो प्रैक्टिस में है, जो पहले से प्रैक्टिस मतलब कर रहा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग उन लोगों का इस पेपर के अकॉर्डिंग जैसा मतलब अभी लेवल था और जो क्वेश्चंस आए थे उसके अकॉर्डिंग 80 प्लस तो पक्का होना चाहिए। अगर 80 प्लस नहीं हो रहा है तो फिर कहीं ना कहीं आपके प्रैक्टिस में कमी है, आपके तैयारी में कमी है, ठीक है। अगर 80 प्लस नहीं हो रहा है तो आपका जो प्रैक्टिस है वो कम है, आपका तैयारी जो है वो कम है, ठीक है। आप लोग अपने लेवल को और बढ़ाएं, एनआईसीएल वगैरह का तैयारी मतलब आप लोग प्लीज़ करें, उसके लिए आप प्रैक्टिस करें। एनआईसीएल का आप लोगों को पता होगा कि वो अभी आ चुका है, उसके लिए आप लोग मतलब लग जाएं, ठीक है। अगर नहीं हो पाया है उतना तो अब एक बात और, कहीं ना कहीं अभी आप लोगों का आज के एग्जाम मतलब कल आप लोगों का 5 तारीख को 4 शिफ्ट हो चुका है, आज आप लोगों का एक शिफ्ट हो चुका है, 3 शिफ्ट का भी रिव्यू वगैरह मिल जाएगा आप लोगों को। मैं मुझ तक अगर सही रिव्यू जो रियल रिव्यू वगैरह है वो पता चल पाएगा तो मैं भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा रात तक। उसके अलावा आप लोगों का 11 और 12 तारीख दोनों को अभी और एग्जाम होना है। टोटल जो है वो 12 शिफ्ट में एग्जाम होता है, ठीक है। एग्जाम जो भी होता है ना तो कहीं ना कहीं अभी नॉर्मलाइजेशन भी होगा, क्यों? क्योंकि वेरिएशन है हर एक शिफ्ट में, कहीं ना कहीं थोड़ा सा वेरिएशन है ना। अब हर एक शिफ्ट में वेरिएशन ना हो तो कोई बात नहीं, हर एक डे में कहीं ना कहीं कुछ तो वेरिएशन होगा ही, ठीक है। अब उसके बाद कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन से जो भी इफेक्ट पड़ेगा ना, तो उसमें क्या होगा कि जिनका अटेम्प्ट कम है या जिनका थोड़ा सा मॉडरेट शिफ्ट में आ गया, उनका जो मार्क्स है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो जिनका भी 75 प्लस अगर अटेम्प्ट है इस एग्जाम में, जिनका भी मतलब आगे आने वाले समय में 11-12 को भी अगर जिनका भी एग्जाम होगा ना, तो उसके लिए भी ये कह सकते हैं कि हाँ 75 प्लस का अगर अटेम्प्ट है तो अच्छा माना जाएगा। आप लोगों को मेंस का तैयारी करना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं सोचते रहना चाहिए कि हाँ एग्जाम दे दिए, अगर अटेम्प्ट कम है या कट ऑफ इतना जा सकता है तो हाँ हम लोग मेंस की तैयारी नहीं करेंगे। मेंस की तैयारी कर लीजिए, क्या पता नॉर्मलाइजेशन की वजह से आपका जो एग्जाम है वो क्लियर हो जाए और आपको मेंस देना पड़ जाए, उस कंडीशन में नुकसान आपका होगा, ठीक है। तो मैंने अपना अटेम्प्ट बता दिया, पेपर का जो भी मुझे लगा, जैसा मैंने देखा उसके अकॉर्डिंग, जैसा मैंने महसूस किया, जो भी मतलब मुझे लेवल वगैरह लगा, मैंने आप लोगों को सब कुछ डिटेल में बता दिया।
और आगे आने वाले शिफ्ट के लिए आप लोगों को ऑल द बेस्ट. आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों को इसी तरीके का जितना भी रियल Exam Analysis होता है ना, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और उसके अलावा हम लोग SBI clerk mains के लिए रीजनिंग सेक्शन का, मतलब रीजनिंग का एक क्रैश कोर्स करने वाले हैं, ठीक है, जो आप लोगों का ग्यारह मतलब बारह को आप लोगों का एग्जाम है ना, हम लोग पंद्रह से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। पंद्रह जनवरी से हम लोग क्रैश कोर्स को अपना स्टार्ट कर लेंगे। उसमें रीजनिंग में हम लोग मतलब जो भी टॉपिक्स होता है मिसलेनियस का, उसके अलावा क्रिटिकल रीजनिंग भी और पजल्स वगैरह जो भी एग्जाम लेवल होते हैं। ऐसा नहीं कि हाँ भारी भरकम पजल उठा लिए, ढंग से हम लोगों से बन नहीं रहे घर में और एग्जाम में जाके हम लोग उस पर सर फोड़ रहे हैं, ठीक है, वैसा नहीं करेंगे। जो रियल हम लोगों का लेवल वगैरह जैसा जा सकता है, थोड़ा सा हाई लेवल भी, उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग करेंगे, ठीक है। तो मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the best and thank you.